आज मैं आपको इस वीडियो में haryana board का दसवीं कक्षा का इंग्लिश विषय का जो उनतीस फरवरी को pre board का एग्ज़ाम हुआ था, इस क्वेश्चन पेपर को पूरा इस वीडियो के अंदर सोल्व करवाऊंगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, क्योंकि मैं आपको अपने चैनल पर सभी सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर, पिछले तीन सालों के क्वेश्चन पेपर विद सॉल्यूशन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगा। अब क्वेश्चन देखते हैं इस क्वेश्चन पेपर का पहला। यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। सेक्शन ए से रीडिंग स्किल के क्वेश्चन आए थे सबसे पहले, और इस बार जो है दो पैसेज आएंगे। पिछले साल जो है तीन पैसेज आए थे और दस नंबर का क्वेश्चन आता था दोनों, यानी कि पाँच पाँच नंबर के दो पैसेज होते थे। लेकिन इस साल जो है दस दस नंबर के दो पैसेज आएंगे और इस तरह से ये बीस नंबर का क्वेश्चन आएगा। ये पैसेज है, इसको आपको पढ़ना है, समझना है और फिर उसके बाद इसके नीचे जो क्वेश्चन है उसके आंसर देने हैं। और पैसेज को पढ़ने से पहले आपको एक बार क्वेश्चन पहले पढ़ने हैं। क्वेश्चन अगर आप पहले पढ़ लोगे तो पैसेज जब आप पढ़ोगे तो वहाँ पर जहाँ पर भी आपको आंसर मिलेंगे वहाँ पर पेंसिल से आप निशान लगा लेना, ताकि जब दोबारा आप क्वेश्चन को पढ़ोगे सोल्व करने के लिए तो आपको जल्दी जल्दी आंसर मिल जाए। पहले पैसेज का बाकी का हिस्सा है ये, और पहला क्वेश्चन आया था इसके अंदर, chimpanzee are as dash as man, तो आंसर में आएगा इंटेलिजेंट, यानी कि चिंपैंजी जो है वो मनुष्य जितने ही इंटेलिजेंट यानी कि बुद्धिमान होते हैं। दूसरा क्वेश्चन है चिंपैंजीज हैव डैश टेल, तो आंसर में आएगा नो टेल्स, यानी कि चिंपैंजी जो है बंदर होते हैं लेकिन उनकी पूंछ नहीं होती। उसके बाद अगला क्वेश्चन है the word wrest mean to take away violently, इसका मतलब होता है इस वर्ड का कि चीज़ों को छीना झपटी के साथ लेना, यानी कि जो बंदर होते हैं आपने देखा होगा कि वो एक दूसरे से जो है चीज़ें छीनते हैं तो उसको बोलते हैं रेस्ट, जिसका मतलब होता है to take away violently, violent होता है लड़ाई करके, तो लड़ाई करके चीज़ों को लेना। उसके बाद अगला क्वेश्चन है chimpanzees use dash as their food tools, tool होते हैं उपकरण, तो चिंपैंजी जो हैं ट्विंग्स मतलब टहनियाँ, टहनियों को भी यूज़ करते हैं, स्टोन यानी कि पत्थरों को भी यूज़ करते हैं, स्टिक मतलब लकड़ी को भी यूज़ करते हैं टूल के तौर पर। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी बन जाएगा, तो ये आपका आंसर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है चिंपैंजीज आर बेस्ट, तो इसमें आएगा आंसर में option C both A and B, both का मतलब होता है दोनों, दोनों ए और बी, यानी कि टूल यूज़र यानी कि टूल को यूज़ करने वाले भी होते हैं और टूल मेकर यानी कि टूल बनाते भी हैं, तो इसलिए आंसर में आ जाएगा ऑप्शन सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है how do the chimpanzees walk, तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि चिंपैंजी चलते कैसे हैं, तो आंसर में आएगा they normally rhyme on all four, यानी कि नॉर्मली वो अपने जो चारों यानी कि दो हाथ और दो पैर जो हैं उन चारों से वो चलते हैं। एंड आल्सो वॉक अपराइट, और इसके अलावा जो चिंपैंजी है वो सीधे खड़े होकर भी चलते हैं। अपराइट का मतलब होता है सीधे खड़ा होना, तो सीधे खड़े होकर भी चलते हैं चिंपैंजी विद टोज, यानी कि अपने टोज पर, यानी कि पैरों की उंगलियों पर। टर्न आउटवर्ड, उनको बाहर की तरफ मोड़ कर, टर्न मतलब मोड़ना, आउटवर्ड मतलब बाहर की ओर, यानी कि अपने पैरों की उंगलियों को बाहर की ओर तरफ मोड़ कर वो सीधे खड़े होकर भी चलते हैं और चारों हाथों हाथों पैरों पर भी चलते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, how do the chimpanzees greet each other. Greet का मतलब होता है अभिवादन करना, जैसे हम किसी से मिलते हैं तो उसको नमस्ते कहते हैं या फिर राम राम बोलते हैं, तो या फिर हम उसको उसके दूसरे व्यक्ति के साथ हैंड शेक करते हैं, यानी कि हाथ मिलाते हैं। तो यहाँ पर यह पूछा गया है कि चिंपैंजी जो है वो एक दूसरे को कैसे अभिवादन करते हैं, तो आंसर में आएगा दे ग्रीट ईच अदर, यानी कि वो अभिवादन करते हैं एक दूसरे का, ईच अदर मतलब एक दूसरे का, इन वेरी ह्यूमन वे, यानी कि इंसानी तरीके की तरह, बाय टचिंग ईच अदर, यानी कि एक दूसरे को छू कर, टच कर कर मतलब एक दूसरे को छू कर वो एक दूसरे का अभिवादन करते हैं। और इवन क्लैस्पिंग हैंड, और कहता है कि हाथ भी मिलाते हैं, चिंपैंजी जो है एक दूसरे से हाथ मिलाकर भी अभिवादन करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, what do the chimpanzee do with sticks, यानी कि छड़ी के साथ चिंपैंजी क्या करते हैं, छड़ी का क्या यूज है चिंपैंजी के लिए। तो आंसर देखें, they use stick to withdraw honey, यानी कि वो स्टिक का यूज करते हैं, विड्रॉ मतलब निकालने के लिए, हनी मतलब शहद, यानी कि छत्ते के अंदर वो छड़ी डाल देते हैं और फिर उसके ऊपर जो हनी निकलता है यानी कि शहद जो निकलता है उसको फिर वो चाटते हैं। और इसके अलावा वो इंसेक्ट यानी कि कीड़े मकोड़ों को उनके बिल से निकालने के लिए भी छड़ी का यूज़ करते हैं। एंड लिक्ड ऑफ, लिक्ड का मतलब होता है चाटना, और फिर उसको वो चाट कर खाते हैं। तो वो स्टिक यानी कि छड़ी का यूज़ करते हैं शहद निकालने के लिए और कीड़ों को निकाल निकाल कर खाने के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, how do the baby chimpanzee learn, यानी कि जो बेबी चिंपैंजी हैं वो कैसे सीखते हैं। तो आंसर में आएगा बाय ऑब्जर्विंग, ऑब्जर्विंग मतलब देखकर, द ओल्डर चिंपैंजी मतलब अपने से बड़े जो चिंपैंजी हैं, यानी कि जो बड़े बूढ़े जो चिंपैंजी हैं उनसे देखकर जो है बच्चे सीखते हैं कि जैसा वो करते हैं बच्चे भी जो है फिर वैसा ही उनको फॉलो करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, how the mother care for baby chimpanzee, यानी कि मदर जो है बेबी चिंपैंजी की कैसी परवाह करती है, यानी कि देखभाल करती हैं। Mother go through the fur, यानी कि मदर जो है बंदरों के यानी कि चिंपैंजी के जो फर होते हैं यानी कि बाल जो होते हैं उनमें जो है बेबीज़ के एनी फॉरेन पार्टिकल, कोई भी बाहरी पार्टिकल है, कण है उनके शरीर में जो लगा हुआ है उसको निकालते हैं, या गंदगी लगी हुई है उसको निकाल देते हैं। और एंड टिक्स, और टिक्स होते हैं कीड़े, जो खून चूसते हैं उनको निकाल देती हैं। यानी कि जिस तरह से आपने देखा होगा बंदर जो है एक दूसरे के जो बालों को बालों को ध्यान से देखते हैं, यानी कि जो गंदगी होती है वो निकाल देते हैं, साफ़ करते हैं। तो मदर जो चिंपैंजी है वो इसी तरह से बेबी का जो है ध्यान रखती है। तो ये पहला पैसेज था, इस तरह से आपको आंसर लिखने हैं। और उसके बाद दूसरा पैसेज है ये, दूसरे पैसेज का बाकी का हिस्सा है ये, और नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, पहला क्वेश्चन है व्हाट आर पावर फूड, यानी कि ऐसा भोजन जो हमें शक्ति प्रदान करे उनको पावर फूड कहते हैं, कि वो क्या है। तो आंसर में आपको बताना है food that provide rich level of nutrients nutrient, यानी कि ऐसा भोजन, फूड दैट प्रोवाइड यानी कि भोजन जो हमें प्रोवाइड करे, उपलब्ध करवाए, rich level level of nutrient यानी कि अच्छी मात्रा में पोषण, लाइक फाइबर जिसमें फाइबर हो, पोटेशियम हो और मिनरल हो, तो ऐसे भोजन को जो है पावर फूड कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, what is the advantage of including onion and garlic in our diet, यानी कि अपनी डाइट के अंदर हम ओनियन को यानी कि प्याज को और जो गार्लिक है उसको शामिल करके क्या फ़ायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया है ओनियन और गार्लिक का हमारी डाइट में ऐड करने पर क्या फ़ायदा है। तो आंसर देखें, यहाँ पर आंसर है सल्फ़र कंपाउंड्स इन ओनियन, यानी कि ओनियन के अंदर जो है सल्फ़र कंपाउंड होता है, एंड गार्लिक, गार्लिक के अंदर भी हेल्प द ऑब्जर्व, वो मदद करता है ऑब्जर्व करने में, अवशोषण करने में आयरन को और जिंक को फ्रॉम चिकपीज। चिकपीज होता है चना, चने में जो जिंक और आयरन होता है उसको ऑब्जर्व करने में, ऑब्जर्व ऑब्जर्वशन में जो है सल्फर कंपाउंड मदद करते हैं, जो कि ओनियन और गार्लिक में पाए जाते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री, तीसरा क्वेश्चन है suggest a quick recipe with chickpea and onion. Onion और चिकपी यानी कि चने के साथ जो है एक क्विक रेसिपी शेयर करें। तो यहाँ पर आंसर है तीसरे का, a quick way to prepare this power food is to make a chickpea salad, यानी कि चने का जो है सलाद बनाना विद चॉप्ड ऑनियन। उसमें क्या करना है आपको, कटे हुए ऑनियन डालने हैं, चाट मसाला डालना है और सिलेंट्रो, सिलेंट्रो मतलब होता है धनिया, और ये धनिया डालना है। तो इससे जो है जल्दी से एक आपका जो है सलाद तैयार हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर फोर है why is yogurt and bananas an enriching power food. कहते हैं कि योगर्ट यानी कि दही और जो बनाना है मिलाकर जो हम खाते हैं तो वो कैसे एक पावर फूड है, यानी शक्ति देने वाला फूड है। आंसर देखें, Yogurt is packed with protein, यानी कि योगर्ट के अंदर प्रोटीन होता है। दैट हेल्प प्रिजर्व मसल, यानी कि जो मसल बनाने में मदद करता है मांस। And bananas are packed with carbohydrates, और बनाना के अंदर होते हैं कार्बोहाइड्रेट्स दैट जो मदद करते हैं हेल्प इन रिफ्यूलिंग एनर्जी, यानी कि एनर्जी देने में, यानी कि एनर्जी देते हैं बनानास। एंड प्रिवेंटिंग यानी कि रोकथाम करते हैं, रोकते हैं मसल सोरनेस को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, why is green tea a recommended power food, यानी कि ग्रीन टू जो टी जो है वो कैसे एक रिकमेंडेड पावर फूड है। आंसर देखें, यहाँ पर आंसर है green tea is the best source of catechin, यानी कि ग्रीन टी के अंदर जो है कैटेचिन मतलब पर्याप्त मात्रा में होता है। दैट आर इफेक्टिव, जो कि प्रभावशाली होता है in halting oxidative damage to cell, यानी कि सेल को जो ऑक्सीडेटिव डैमेज होता है, नुकसान होता है, उसकी भरपाई करने में कैटाचिन जो है मदद करता है। और ये कैटाचिन पाया जाता है ग्रीन टी के अंदर, यानी कि और ये जो है एक बेवरेज है, बेवरेज मतलब पेय पदार्थ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब जो है एमसीक्यू वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। इसी तरह से क्वेश्चन आएंगे। आपने देखा होगा पहले वाले पैसेज के अंदर पहले एमसीक्यू वाले क्वेश्चन थे और बाद में लिखने वाले क्वेश्चन थे। यहाँ पर दूसरे पैसेज के अंदर पहले लिखने वाले क्वेश्चन हैं, बाद में एमसीक्यू हैं। इसी तरह से आएगा आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में भी। तो क्वेश्चन है the key to enjoy power food is all of these, तो इसका आंसर बनेगा ऑल ऑफ दीज। अगला क्वेश्चन है what is the meaning of incorporating, तो इसका मतलब होता है शामिल करना, तो इसका आंसर बनेगा option B to include. Include का मतलब ही होता है शामिल करना। उसके बाद अगला क्वेश्चन है iron, iron deficiency can lead, यानी कि आयरन की कमी से हो सकता है कौन सी बीमारी, एनीमिया। तो ये बीमारी का नाम है, यानी कि आयरन की कमी से एनीमिया हो सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है while we exercise we dash glucose, तो बर्न ग्लूकोज आंसर में आएगा ऑप्शन सी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है adding lemon juice to green tea is important, यानी कि लेमन जूस जो है ग्रीन टी के अंदर ऐड करना ये जो है इम्पोर्टेंट है, यानी कि आवश्यक है, बिकॉज क्योंकि it makes catechin more absorbable by the body, यानी कि इसकी वजह से जो कैटाचिन है उसको बॉडी जो है आसानी से ऑब्जॉर्ब कर पाती है, यानी कि अवशोषण। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, और इसके अंदर ग्रामर के क्वेश्चन आए थे। सबसे पहले है इसके अंदर fill in the blanks with the correct form of the verb. तो वर्ब आई थी सबसे पहले, तो पहले के आंसर में आएगा had received. I dash receive his letter before he arrived. Before और आफ्टर वाले सेंटेंस जो हैं पास्ट परफेक्ट में पाए जाते हैं, और इसका जो सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है उसमें जो है हैड प्लस थर्ड फॉर्म आती है जो यहाँ पर आ चुकी है, और यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म है बिफोर के बाद। अगर यहाँ पर जो है आफ्टर वाले में हैड प्लस थर्ड फॉर्म होगी तो यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म आ जाएगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो यहाँ पर आएगा I had received, यानी कि मैंने रिसीव कर लिया था, प्राप्त कर लिया था, his letter यानी कि उसका पत्र, बिफोर ही अराइव्ड यानी कि उसके आने से पहले, यानी कि उसके आने से पहले ही मुझे पत्र मिल चुका था। इनडिसिप्लिन काजेज, एस लगेगा सिर्फ इसके अंदर, causes a great loss to the national property, यानी कि जो अनुशासनहीनता है वो कारण बन सकते हैं बड़े नुकसान का देश के लिए, देश की प्रॉपर्टी के लिए। उसके बाद नेक्स्ट है इसके अंदर मॉडल भरने हैं, फिल करने हैं। तो I would like to go home now, यानी कि जहाँ पर आपको किसी के दिल की इच्छा पूछनी हो या अपनी इच्छा जाहिर करनी है तो वहाँ पर वुड का यूज किया जाता है। I would like to go home यानी कि अब मैं घर जाना पसंद करूँगा, तो यहाँ पर इस वजह से वुड आया हुआ है। और any one can make mistake यानी कि गलती किसी से भी हो सकती है, तो यहाँ पर आएगा कैन। उसके बाद है non finite, he is tired of working, तो यहाँ पर आ जाएगा वर्किंग। उसके बाद है he want to see you, वो तुम्हें देखना चाहता है। उसके बाद नेक्स्ट है identify name the figures of speech in the following sentences, तो पहले में आएगा पर्सोनिफिकेशन और दूसरे में आएगा सिमिल। उसके बाद नेक्स्ट है नरेशन वाला indirect speech, he said thank you, तो इसका बन जाएगा ही थैंक्ड मी। और I said to him I have lost the book I bought yesterday, तो इसका बन जाएगा I told him that I had lost the book I had bought the previous day. तो यहाँ पर आंसर ऐसे बनता है, सेड टू जो है टोल्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, I told him. Reporting speech का जो सब्जेक्ट है वो रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, लेकिन यहाँ पर आई है और यहाँ पर भी दोनों तरफ आई है, तो इस वजह से आई यूँ का यूँ रह गया। हैव जो है प्रेजेंट परफेक्ट को बताता है, तो प्रेजेंट परफेक्ट पास्ट परफेक्ट में बदल जाता है, तो इसी वजह से यहाँ पर हैड लॉस्ट आ गया। हैज, हैज, हैव और हैड के साथ जो है हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है, तो लॉस्ट आ गया। द बुक आई फिर से आ गया, क्योंकि आई यहाँ जो है फिर से आई है, तो आई यूँ का यूँ रह गया इसी वजह से। अब यहाँ पर बोट आया है, बोट है वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो ये पास्ट इंडेफिनाइट है, पास्ट इंडेफिनाइट बदल जाता है पास्ट परफेक्ट में, तो फिर से यहाँ पर बोट का क्या हो गया, हैड बोट हो गया, और यस्टरडे का बन जाएगा द प्रीवियस डे। तो इस तरह से आंसर आया है ये। उसके बाद पंक्चुएशन है, पंक्चुएशन में क्या करना है, डॉक्टर का डी बड़ा करना है, यानी कि डॉक्टर इस तरह से लिखेंगे आप, उसके बाद फुल स्टॉप लगाएंगे। कलाम का के बड़ा करना है, was a man of high character, उसके बाद फुल स्टॉप लगा देना है लास्ट में। उसके बाद दूसरा है they all said what a lovely garden it is, तो दे का जो है टी बड़ा करेंगे। उसके बाद ऑल सैड, सैड के बाद कोमा लगाना है, इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट करना है। इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट करने के बाद व्हाट का जो डब्लू है उसको बड़ा करना है, और लवली गार्डन इट इज़, और, और उसके बाद यहाँ पर लास्ट में जो है साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाना है और इन्वर्टेड कोमा लगा के बंद कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर लेटर आया हुआ है, write a letter to manager Haryana Roadways Karnal complaining against insufficient local bus service to your school. यानी कि लेटर लिखना है हरियाणा रोडवेज के मैनेजर को, शिकायत करनी है कि जो बस सर्विसेज है वो पर्याप्त नहीं है, सुफिशिएंट मतलब पर्याप्त, तो सुफिशिएंट नहीं है लोकल जो बस सर्विस है तुम्हारे स्कूल के लिए। तो इसके ऊपर एप्लीकेशन लिखनी है, लेटर लिखना है। और दूसरा है you bought an H M T watch, यानी कि तुमने एक एच एम टी वॉच खड़ी हैविंग वन ईयर गारंटी, जिसकी एक साल की गारंटी है, but is not working properly, लेकिन वो ढंग से काम नहीं कर ली है, कर रही है। राइट ए लेटर यानी कि पत्र लिखना है to the sales manager, sales manager को आस्किंग फॉर रिपेयर और रिप्लेसमेंट, यानी कि उसको कहना है या तो इसको रिपेयर कर दें या फिर इसको बदल दें, रिप्लेसमेंट कर दें। अब आंसर देखें दोनों का। तो सबसे पहले एच एम टी वाली घड़ी वाली है जो है, एक एड्रेस लिखना है। पहले तो आपको अपना एक एड्रेस लिखना है, कोई भी एक अपना एड्रेस लिख सकते हैं। उसके बाद the sales manager H M T sales depot Tilak Nagar New Delhi. उसके बाद for replacement of watch, replacement या फिर रिपेयर, स्लैश लगा के यहाँ पर रिपेयर, रिपेयर और लिख सकते हैं आप।
उसके बाद I purchase a beautiful HMT watch, यानी कि मैंने एक सुंदर एच एम टी की वॉच खरीदी फ्रॉम योर शॉप, आपकी शॉप से ओनली टू मंथ बैक, यानी कि दो महीने पहले। It carried one year guarantee, इसकी एक साल की गारंटी है। You assured मी, यानी कि तुमने मुझे आश्वासन दिया था that it will last for a long time, कि ये चलेगी लंबे समय तक। But it is not working properly, but मतलब परंतु, it is not working properly, properly मतलब उचित तरीके से, यानी कि उचित तरीके से ये काम नहीं कर रही है, मतलब अच्छे से नहीं चल रही है। इन फैक्ट वास्तव में it has not function properly, और ये वास्तव में अच्छे से काम ही नहीं कर रही है। Since the day I had bought it, यानी कि जब से मैंने इसको खरीदा है। इट इज़ यूजलेस, ये बेकार है, फॉर मी मेरे लिए यूजलेस है। And just like a show piece for me, और ये एक शो पीस की तरह है मेरे लिए, दिखावटी सामान की तरह। शो पीस उस चीज़ को बोलते हैं जो दिखावटी हो। So you are requested to replace this piece, तो आपसे प्रार्थना की जाती है इसको रिप्लेस कर दे विद सम गुड वन, यानी कि किसी अच्छे अच्छी घड़ी के साथ। As I needed it earlier, जैसा कि मुझे पहले चाहिए थी। विद दिस वॉच, यानी कि इस वॉच के साथ। I am sending the guarantee card also, मैं इस घड़ी के साथ जो गारंटी कार्ड है वो भी भेज रहा हूँ। If you have any doubt about you it, अगर तुम्हें कोई भी डाउट है इसके बारे में, you can check this card properly, तो तुम इस कार्ड को अच्छी तरह से चेक कर सकते हो। So please replace it as early as possible, इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसको रिप्लेस कर दे, बदल दे। That it may not cause me any more inconvenience, ताकि मुझे और कोई असुविधा ना हो। इनकन्वीनियंस का मतलब होता है सुविधा, असुविधा। I shall be very thankful to you, मैं आपका इसके लिए बहुत धन्यवाद, आभारी रहूँगा। Your sincerely और रवि। उसके बाद फिर जो हरियाणा रोडवेज़ का जो मैनेजर है उसको जो लेटर लिखना था, कंप्लेन लेटर, वो है ये। तो यहाँ पर भी क्या करना है आपको, एक एड्रेस लिखना है अपना और एक एड्रेस लिखना है जिसको हम भेज रहे हैं। तो इसमें आ जाएगा मैनेजर का हरियाणा रोडवेज, सब्जेक्ट जो है इन सुफिशिएंट यानी कि अपर्याप्त लोकल बस सर्विसेज जो हैं टू योर स्कूल, यानी कि तुम्हारे स्कूल के लिए जो बस सर्विसेज है वो सुफिशिएंट नहीं है, पर्याप्त नहीं है। Respected sir, I am student of S D senior secondary school Karnal, यानी कि मैं S D senior secondary school Karnal का छात्र हूँ। And make use of bus service, और बस सर्विस यूज़ करता हूँ ऑन रेगुलर बेसिस, यानी कि डेली। फॉर गोइंग टू यानी कि जाने के लिए, एंड कमिंग आने के लिए, फ्रॉम स्कूल मतलब स्कूल से, यानी कि स्कूल से जाने के लिए आने के लिए रेगुलरली मैं बस सर्विस का प्रयोग करता हूँ। I would like to bring to your attention, यानी कि मैं आपके अटेंशन यानी कि ध्यान में लेना चाहता हूँ, दैट की इन द मॉर्निंग यानी कि सुबह के समय there is a big crowd, कहता है कि बहुत सारी भीड़ होती है। एंड मोस्ट ऑफ देम, और उनमें से अधिकतर चूज टू ट्रैवल यानी कि चुनते हैं ट्रैवल करना, यात्रा करना, फ्रॉम टैक्सीज यानी कि टैक्सीज से यात्रा करते हैं, ओला, ओला से या फिर ऊबर से। But every one can not afford that much of use travelling cost, मतलब हर कोई जो है, बट मतलब परंतु, एवरी मतलब एवरी वन मतलब हर कोई, कैन नॉट अफोर्ड यानी कि अफोर्ड नहीं कर सकता, यानी कि वहन नहीं कर सकता, खरीद नहीं सकता, that much of use travelling cost यानी कि जो ट्रैवलिंग कॉस्ट जो है वो ज़्यादा है, यानी कि महँगी टिकट है, उसको हर कोई नहीं खरीद सकता। Student who belongs to the weaker economic section यानी कि जो विद्यार्थी गरीब घर से हैं, बिलोंग मतलब संबंधित हैं, वीकर इकोनॉमिक सेक्शन यानी कि गरीब घरों से, ऑफ सोसाइटी समाज के, नीड द बस सर्विसेज उनको बस सर्विसेज की ज़रूरत है। As we can not afford the travel by private vehicle, क्योंकि हम जो है ट्रैवल अफोर्ड नहीं कर सकते प्राइवेट व्हीकल से। The bus service provided by the state transport, जो बस सर्विसेज हैं, जो सेवा है उपलब्ध करवाई जाती है, प्रोवाइडेड मतलब उपलब्ध करवाना, बाय द स्टेट ट्रांसपोर्ट यानी कि स्टेट ट्रांसपोर्ट के द्वारा, बस सर्विसेज के द्वारा, इज़ वेरी पुअर, कहता है कि वो बहुत ही दयनीय है, ख़राब अवस्था में है। Most of the time the buses are late यानी कि अधिकतर समय जो है बसें लेट आती हैं। And since the number is less यानी कि जबकि नंबर जो है बसों की जो संख्या है वो भी कम है, the crowd make a mad rush यानी कि क्राउड जो है पागलों की तरह टू गेट इन यानी कि बस के अंदर जाती है, विदाउट ऑब्जर्विंग बिना देखे, डिसिप्लिन यानी कि डिसिप्लिन को भी नहीं ध्यान में रखती वो। Many junior student and passenger find it Herculean यानी कि जो बहुत से जूनियर जो छोटे स्टूडेंट है, विद्यार्थी हैं और जो पैसेंजर है, फाइंड इट हरकुलिन टास्क यानी कि इसको उनको वो बस में चढ़ना जो है बहुत बड़ा काम लगता है। टू बोर्ड दीज बस यानी कि इन बसों में चढ़ना। हरकुलिन जो टास्क है इसका मतलब होता है कठिन कार्य, यानी कि ये बच्चों को और पैसेंजरों को कठिन कार्य लगता है बस के अंदर चढ़ना। My kind request is to inform the authority, मेरा जो रिक्वेस्ट है यानी कि प्रार्थना है सूचना देना अथॉरिटी को यानी कि अधिकारियों को, is to is to increase the number of bus service की वो जो है बस सर्विसेज की जो संख्या है वो बढ़ाएँ। इन द मॉर्निंग मतलब सुबह के समय, ऑन दिस रूट यानी कि इस रूट के ऊपर, and see that they ply in time यानी कि देखें कि वो समय पर चलें। Thanking you your faithfully X Y Z. Board में जो है नाम नहीं लिखना होता इसलिए एक्स वाई जेड लिखना है आपको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जो इम्पोर्टेंट एडवर्टाइजमेंट है, नोटिस है, और जो रिपोर्ट है वो मैं एग्ज़ाम से पहले आपको करवाऊंगा, इसलिए ये क्वेश्चन जो है मैंने नहीं करवाए हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखें, सीन पैसेज आएंगे दो पाँच पाँच नंबर के, तो ये पैसेज आएगा, इसके नीचे जो है क्वेश्चन होंगे और ये आपकी जो पाठ्य पुस्तक है उससे आएंगे। तो पहला क्वेश्चन था इसके अंदर, who does I refer in the above passage, यानी कि ऊपर दिए गए पैसेज के अंदर जो आई है वो किसे बोला गया है, तो ये बोला गया है छोटी बच्ची को जिसका नाम है एनी फ्रैंक। उसके बाद है how many people can she call her friends, यानी कि कितने लोगों को वो अपना दोस्त कह सकती है, कहती है। तो ऐसे थर्टी पीपल हैं, पैसेज के अनुसार तीस ऐसे लोग हैं जिनको वो अपना दोस्त कहती है। Whom does she regard true friend, और किसको वो अपना सच्चा मित्र समझती हैं, तो वो समझती थी अपनी डायरी को अपना सच्चा मित्र। अगला क्वेश्चन है why does she start writing the diary, यानी कि उसने डायरी लिखना क्यों शुरू किया, because she has no true friend, क्योंकि उसका कोई भी सच्चा मित्र नहीं था, इसलिए जो है वो डायरी लिखना शुरू करती हैं। अगला क्वेश्चन है find a word from the passage which means trust someone to tell a secret, यानी कि जिसका मतलब ये है कि ऐसे व्यक्ति के ऊपर ट्रस्ट करना जिसको आप अपना सीक्रेट बता सको। तो ऐसे, ऐसा वर्ड कौन सा है जिसका मीनिंग ये निकलता है, तो वो वर्ड है कन्फाइंड। नेक्स्ट पैसेज देखें अब। उसके बाद ये दूसरा पैसेज है और इसके क्वेश्चन देखें। पहला क्वेश्चन है इसके अंदर what do the elder remember fondly about their past, यानी कि जो एल्डर है वो अपने पास्ट के बारे में क्या याद करते हैं। तो आंसर में आएगा good old day Portuguese days, यानी कि पुराने पुर्तगाली दिनों को, and their famous loaves of bread, और अपनी जो उनकी जो फेमस ब्रेड थी उसको याद करते हैं। अगला क्वेश्चन है what do still exist, यानी कि क्या चीज़ जो है अब भी उपस्थित है, एग्जिस्ट है अब भी गोवा के अंदर, तो वो है mixture, moulders and furnaces. Furnaces होती हैं भट्टियाँ, मोल्डर होते हैं आकार देने वाले, और मिक्सचर जो होते हैं मिक्स करने वाले, आर स्टिल प्रेजेंट, ये जो है अब भी गोवा के अंदर प्रेजेंट हैं, यानी कि पाए जाते हैं। How can you say that bread making is still popular in Goa, यानी कि आप कैसे कह सकते हो कि ब्रेड मेकिंग जो है अब भी पॉपुलर है, प्रसिद्ध है गोवा के अंदर। तो आंसर में आएगा बिकॉज, क्योंकि the mixture moulder, moulders and the time tested furnaces still exist, वो अब भी उपस्थित हैं गोवा के अंदर। The fire in the furnaces, यानी कि जो फायर है, आग है भट्टियों के अंदर, यानी कि फ्रेंसिस होता है भट्टियाँ, has not yet been extinguished, यानी कि वो अब तक नहीं बुझी हैं।
एक्सटिंग्विश, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है उसके बाद, how the baker use to announce his arrival. Baker जो है अपने आने की जो घोषणा है वो कैसे करते हैं, तो आंसर में आएगा, तो यहाँ पर आंसर है द थर्ड एंड जिंगल, यानी कि जो आवाज़ निकलती है थर्ड की और जिंगल की, of the traditional baker bamboo, यानी कि जो ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल का मतलब होता है परंपरागत, जो बेकर यानी कि जो ब्रेड बनाने वाले थे उनका जो बैम्बू था यानी कि बजाने वाला एक यंत्र है, उसमें से जो आवाज़ निकलती है थर्ड की और जिंगल की, उससे अनाउंस होता है, अनाउंस हिज अराइवल, वो चीज़ अनाउंस करती हैं, उनके आने की घोषणा करती हैं। जिस तरह से आपने देखा होगा कि पापड़ वाले आते हैं तो वो जो है डपली वगैरह सी है जो उनके पास, वो बजाते हुए आते हैं। इसी तरह से गोवा के अंदर जो बेकर थे जब वो बेचने के लिए जाते हैं तो उनके पास एक ऐसा बैम्बू होता था जिसमें से जब वो ज़मीन पर पटकते थे, उसको मारते थे, तो उसमें से थर्ड और जिंगल की साउंड निकलती थी, जिससे पता चलता था बच्चों को कि बेकर आ रहे हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, which word of the passage mean put out, यानी कि किस वर्ड का मीनिंग है पैसेज के अंदर, पुट आउट का मतलब बुझा देना, एक्सटिंग्विश, तो आंसर में आएगा एक्सटिंग्विश। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, और इसके अंदर जो है अटेम्प्ट एनी टू क्वेश्चन, कोई भी दो क्वेश्चन आपको करने थे और चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसी तरह से बोर्ड एग्जाम में भी आएगा। इन चारों क्वेश्चनों को ज़रूर रिवाइज करें, याद करें, क्योंकि ये जो है इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन हमेशा इम्पोर्टेंट होते हैं। तो पहला क्वेश्चन है how does Mandela describe the scene of inauguration. Answer देखें तो यहाँ पर जो है आंसर है, आंसर देखें, it was the inauguration. Inauguration का मतलब होता है उद्घाटन, of a democratic government. Democratic का मतलब होता है लोकतांत्रिक, गवर्नमेंट होती है सरकार, यानी कि लोकतांत्रिक सरकार की इनॉग्रेशन थी, यानी कि उद्घाटन था of South Africa, South Africa की। South Africa become a democratic country, यानी कि साउथ अफ्रीका बिकम मतलब बन गया डेमोक्रेटिक कंट्री, यानी कि लोकतांत्रिक देश, इन 1994, उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर। Nelson Mandela became the first black president of South Africa. Nelson Mandela जो है पहले राष्ट्रपति, काले राष्ट्रपति बने साउथ अफ्रीका के। He was sworn in, sworn in का मतलब होता है शपथ लेना। He was sworn इन यानी कि उन्होंने शपथ ली ऑन टेंथ मई 1994, यानी कि 10 मई उन्नीस सौ चौरानवे को राष्ट्रपति की शपथ ली। The inauguration ceremony was held in Pretoria. जो इन इनॉग्रेशन सेरेमनी थी, समारोह जो था, उद्घाटन का जो समारोह था, हेल्ड मतलब हुआ था प्रिटोरिया के अंदर, ये जगह का नाम है। A large number of international leader, बड़ी संख्या में इंटरनेशनल लीडर यानी कि दूसरे देशों के जो नेता थे, एंड अदर डिग्निटीज़ और दूसरे सम्माननीय व्यक्ति, डिग्निटीज़ होता है सम्माननीय व्यक्ति, from all over the world यानी कि पूरी दुनिया से, केम मतलब वो आए, टू पे देयर रिस्पेक्ट अपने आदर दिखाने के लिए, to the newly elected government यानी कि जो नई सेलेक्टेड यानी कि इलेक्टेड मतलब सेलेक्टेड जो गवर्नमेंट थी, जो नई गवर्नमेंट बनी थी, उनको आदर दिखाने के लिए, अपना आदर देने के लिए जो है इंटरनेशनल लीडर और जो मन सम्माननीय व्यक्ति थे वो आए थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, describe the pilot experience as he flew the aeroplane through the dark cloud. Describe का मतलब होता है वर्णन करा, पायलट एक्सपीरियंस मतलब पायलट का अनुभव, एज ही फ्लू जैसे उसने उड़ाया एरोप्लेन को, थ्रू द डार्क क्लाउड मतलब काले बादलों में से, यानी कि जब पायलट ने काले बादलों के बीच में से अपना एरोप्लेन उड़ाया तो उसको क्या अनुभव हुआ वो बताना है। आंसर देखें, अब यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है, आंसर देखें। As the narrator flew his Dakota, यानी कि जैसे ही नरेटर ने, नरेटर होता है वर्णन करता है, जो कहानी सुना रहा है उसको वर्णन करता कहते हैं इंग्लिश में नरेटर। फ्लू मतलब उड़ाया, his Dakota, Dakota aeroplane का नाम है, इनटू द स्टॉर्म मतलब तूफान में से, इट बिकेम सडन डार्क, तो कहता है कि अचानक से सब कुछ, सभी जगह जो है अंधेरा हो गया। इट बिकेम डार्क मतलब अंधेरा हो गया अचानक, इनसाइड मतलब कैबिन में, एरोप्लेन के कैबिन के अंदर जो है अचानक अंधेरा हो गया। The narrator could not see anything outside यानी his plane, अपने प्लेन से बाहर नरेटर जो है कुछ भी नहीं देख पा रहा था, देख सका। His aeroplane jumped यानी कि उसका एरोप्लेन जो था जंप कर रहा था, उछल रहा था, एंड ट्विस्टेड मुड़ रहा था, ट्विस्ट होता है मुड़ना, इन द एयर मतलब हवा में। His compass यानी कि कंपास होता है दिक सूचक, यानी कि दिशा बना बताने वाला, दिशा को बताने वाला जो यंत्र होता है उसको कंपास कहते हैं। और जो उसका रेडियो था, एंड ऑल अदर इंस्ट्रूमेंट और बाकी सारे उपकरण, इंस्ट्रूमेंट मतलब, इंस्ट्रूमेंट मतलब उपकरण, वर सडनली डेड, अचानक, सडनली मतलब अचानक ही वो सारे डेड हो गए। डेड होने का मतलब है उन्होंने काम करना बंद कर दिया। ही डिडंट नो, वो नहीं जानता था, which way he was going, कि कौन से रास्ते वो जा रहा था, यानी कि उसका कंपास खराब हो गया था तो उसको ये नहीं पता था कि वो कहाँ पर जा रहा था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, how did Mijbil spend his time while he was with Maxwell at Basra. तो इसमें पूछा गया है मिजबिल ने अपना टाइम कैसे बिताया, स्पेंड करना बिताना, वाइल ही वाज मैक्सवेल, जब वो मैक्सवेल के साथ था बसरा के अंदर, बसरा जगह का नाम है। तो आंसर देखें, यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है Mijbil spend his most of time, यानी कि मिजबिल ने बिताया अपना अधिकतर समय, प्लेइंग मतलब खेलते हुए, विद मार्बल मतलब मार्बल के साथ, मार्बल होती है कंचा, या जो कांच की गोलियाँ होती हैं उसको मार्बल बोलते हैं। एंड रबड़ बॉल, और रबड़ की बॉल के साथ, इन बसरा मतलब बसरा के अंदर। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, how did the Buddha make Kisa Gotami to realise that is inevitable, कि कैसे जो है बुद्धा ने मेक कीजा गौतमी रियलाइज यानी कि कीजा गौतमी को रियलाइज कराया, अनुभव करवाया, दैट की डेथ इज इनविटेबल यानी कि डेथ जो है इनविटेबल है, यानी कि इसको जो है टाला नहीं जा सकता है। तो आंसर देखें, यहाँ पर आंसर है, आंसर देखें। द बुद्धा आस्क हर यानी कि बुद्धा कहता है उसे, टू फाइंड ए हाउस यानी कि ऐसा घर ढूंढ, फाइंड मतलब ढूंढना, where no one had lost यानी कि जिसने, जिसने वेयर मतलब जहाँ पर, no one had lost a loved one यानी कि जिसने अपना प्रिय नहीं खोया है। बट कीजा वाज अनेबल, परंतु कीजा जो थी वो अनेबल थी यानी कि नहीं ढूंढ पाई, टू फाइंड ढूंढना, एनी सच हाउस यानी कि इस प्रकार का घर, यानी कि कीजा को इस तरह का घर नहीं मिला जहाँ पर किसी की भी मृत्यु ना हुई हो। इन दिस वे इस प्रकार, सी रियलाइज यानी कि उसको पता चला, महसूस हुआ, दैट की life and death is a normal process, कि ये लाइफ जीना और मरना जो है एक नॉर्मल प्रोसेस है, यानी कि जिसका जन्म होता है वो मरेगा भी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, छः नंबर का आया था, write a story of Lencho faith in God, यानी कि लेंचो का जो विश्वास था भगवान के अंदर उसके ऊपर कहानी लिखे, और give a character sketch of Limo, दोनों में से कोई किसी एक के ऊपर लिखना था। आंसर देखें, अब आंसर देखें। Lencho was a poor farmer, Lencho एक गरीब किसान था। He was very hard working, वो बहुत मेहनती था। वंस एक बार, there was a hail storm यानी कि एक बार ओलावृष्टि हुई यानी कि बारिश के साथ ओले गिरे। It destroyed his crop completely और इसने उसकी फसल को पूरी तरह से नष्ट कर दिया। डिस्ट्रॉयड का मतलब होता है नष्ट कर देना। His crop, crop होती है फसल, कंप्लीटली मतलब पूरी तरह से। Lencho had great faith in God, Lencho का बहुत अधिक विश्वास था भगवान में। ही रोट यानी कि लिखा, उसने लिखा ए लेटर एक पत्र टू गॉड भगवान को। He asked God to send him money यानी कि उसने भगवान से कहा कि उसे पैसे भेजे। The post master saw this letter, post master ने इस लेटर को देखा। He decided to help Lencho, तो उसने डिसाइड किया कि वो लेंचो की मदद करेगा। ही कलेक्टेड सम मनी, उसने कुछ पैसे इकट्ठे किए। He put it inside an envelope, उसने उनको लिफाफे में रखा। इन्वेलप होता है लिफाफा। Lencho came into the post office, Lencho जो है पोस्ट ऑफिस आया टू चेक his mail, अपनी चिट्ठी को चेक करने के लिए, मेल चेक करने के लिए। The post office people gave him envelope, जो पोस्ट ऑफिस के जो लोग थे यानी कि कर्मचारी जो थे, गेव मतलब दिया, ही मतलब उसे, एनवेलप मतलब लिफाफा दिया उसको। Lencho open the envelope, Lencho ने लिफाफा खोला। He took out the money, उसने पैसे निकाले। एंड काउंटेड इट और उसको गिना। He found that it was less than he had asked for, यानी कि ये उससे कम थे जितने उसने मांगे थे। He wrote another letter to God, उसने एक पत्र और लिखा भगवान को, to ask God to send him the rest of the money, बाकी के पैसे मंगाने के लिए। रेस्ट ऑफ द मनी होता है बाकी के पैसे। But he wanted him not to send the money through the mail, परंतु वो चाहता था कि भगवान उसे चिट्ठी के द्वारा पैसे ना भेजे। He said, उसने कहा, द पोस्ट ऑफिस पीपल, यानी कि पोस्ट ऑफिस के जो लोग हैं, were a bunch of crook, वो धोखेबाजों का समूह है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, और इसके अंदर जो है स्टेंजा आया हुआ है, दो स्टेंजा आएँगे, दोनों में से कोई एक स्टेंजा आपको करना है पोएम से। पहला स्टेंजा है ये, उसके बाद इसके क्वेश्चन जो हैं वो देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है, in what kind of a cell he is locked, यानी कि किस प्रकार के सेल में, यानी कि जेल में उसको बंद रख किया गया था। He is locked in a concrete cell, यानी कि कंक्रीट से बने हुए सेल के अंदर उसको लॉक किया गया था, बंद किया गया था। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, whose strength is behind the bar, bar होती है सलाखें, किसकी जो स्ट्रेंथ है यानी कि ताकत है, बिहाइंड मतलब पीछे है बार के, यानी कि सलाखों के पीछे किसकी ताकत है, तो टाइगर की, क्योंकि वो कैद में है। How does he react to the visitor, और विजिटर के साथ वो कैसा रिएक्ट करता है, कैसी प्रतिक्रिया देता है। ही इग्नोर द विजिटर, वो इग्नोर करता है यानी कि नज़रअंदाज करता है, उनकी तरफ देखता ही नहीं। Who is behind being ignored, यानी कि कौन इग्नोर हो रहा है, किसकी ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, तो विजिटर की ओर, जो दर्शक आए हैं जू के अंदर, टाइगर जो है उनको देखता भी नहीं है। Name the poem and the poet, name poem का नाम बताना है और पोएट का नाम बताना है। तो पोएम है a tiger in the zoo और पोएट है लोजली नॉरिस। दूसरा स्टेंजा देखें अब, तो ये है दूसरा स्टेंजा और इसके क्वेश्चन है name the poem and the poet, poem का नाम बताना है, पोएट का, फॉर एनी ग्रिगोरी। और इसका जो पोएट है, पोएट का नाम है W B, W B Yeats, E A T S. उसके बाद अगला देखें, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है why does she want to dye her hair, यानी कि वो अपने बालों को डाई करना क्यों चाहती है, यानी कि रंग करना क्यों चाहती है। Because she wants man love her for herself, यानी कि वो चाहती थी कि आदमी जो है उसके, उससे प्यार करें, नॉट फॉर हर हेयर, ना कि उसके बालों की वजह से। What colour is the girl hair, यानी कि लड़की के बालों का कलर क्या है, तो आंसर में आएगा येलो। अगला क्वेश्चन है what colour can she give to her hair, यानी कि कौन से कलर वो अपने बालों को दे सकती है, तो आंसर में आएगा ब्राउन, ब्लैक और कैरेट। अगला क्वेश्चन है what does she expect from the young man in despair, यानी कि यंग मैन से वो किस चीज़ की उम्मीद करती है? आंसर देखें, love her for herself, यानी कि उसके, उससे प्यार करें केवल, only, not for her yellow hair, ना कि उसके येलो बालों की वजह से। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। इसके अंदर जो है आपको दो क्वेश्चन करने हैं, अटेम्प्ट एनी टू क्वेश्चन, कोई भी दो क्वेश्चन जो आपको आसान लगे। तो चार क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन आपको जो है इस समय पर चारों क्वेश्चन तैयार करने हैं। आपके बोर्ड एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन है इसके अंदर, how will the world end in fire and ice. और ये जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि दुनिया का अंत आग और आइस से कैसे होगा। आंसर देखें, द पोएट सेज यानी कि कवि कहता है, दैट मतलब कि, बोथ मतलब दोनों, फायर मतलब आग, एंड आइस और बर्फ आर डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव दोनों विनाशक हैं, यानी कि विनाश करने वाले हैं। Here fire stand for the heat of desire, यहाँ पर जो फायर है उसका मतलब है डिजायर मतलब इच्छाएँ, and ice stand for the hatred, और आइस का मतलब है नफरत। ही थिंक्स दैट, वो सोचता है कि आवर वायलेंट डिजायर, जो हमारी जो वायलेंट डिजायर है यानी कि जो हमारी लड़ने की जो इच्छाएँ हैं, विल एंड द वर्ल्ड, वो दुनिया का अंत कर देंगी। इफ़ इट सर्वाइव, अगर ये बच गई, सर्वाइव करना, करना होता है बचना, अगर ये सर्वाइव कर जाती है, इट विल बी रुइंड, यानी कि ये रुइन हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी, बाय हेटर मतलब नफ़रत की वजह से। तो कहते हैं अगर डिज़ायर की वजह से अगर बच भी जाती हैं, बच भी जाता है वर्ल्ड, तो कहता है कि नफ़रत उसको ख़त्म कर देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the central idea of the Bal poem. Bal poem का सेंट्रल आइडिया लिखना है। आंसर देखें, आंसर देखें, the central point of the poem is to understand the nature of the loss, यानी कि जो खोने की जो प्रवृत्ति है, प्रकृति है, उसको समझना ज़रूरी है। तो जो सेंट्रल आइडिया है वो यही है। It also convey the message that gain and loss is a part of life. कहते हैं कि इसके अलावा ये मैसेज भी देता है, कन्वे करना मतलब मैसेज देना, संदेश देना, यानी कि ये कविता जो है ये संदेश देती हैं। गेन मतलब उपलब्धि, यानी कि जो चीज़ हम प्राप्त करते हैं, एंड लॉस और जो चीज़ हम खो देते हैं, इज़ पार्ट ऑफ लाइफ, ये जीवन का पार्ट, यानी कि जीवन में ये चीज़ होती है, चीज़ें हमें मिलती भी हैं और खो भी जाती हैं। And we have to bear it, और हमें इसको सहन करना होगा, विद पेशेंस मतलब धैर्य के साथ। The boy has lost anything for the first time, यानी कि लड़के ने कोई भी चीज़ पहली बार खोई थी, मतलब गुम की थी। Now he is also learning the meaning of the loss, यानी कि अब वो भी सीख रहा है खोने का मतलब क्या होता है। एंड बियरिंग इट, और इसको सहन भी कर रहा है, अप इन लाइफ मतलब जीवन में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है explain the symbol used in the poem the trees, यानी कि एक्सप्लेन करने, एक्सप्लेन करे मतलब वर्णन करना है, बताना है। सिंबल मतलब प्रतीक जो यूज किए गए हैं पोएम के अंदर, जो पोएम का नाम है द ट्रीज। आंसर देखें, आंसर है यहाँ पर it is a deeply symbolic poem, यानी कि ये एक सिंबॉलिक पोएम यानी कि प्रतीकात्मक कविता है। The trees are the symbol of women, यानी कि जो यहाँ पर ट्रीज हैं, पेड़ हैं, वो सिंबल है मतलब प्रतीक है, वुमेन मतलब औरतों के। The forest are the symbol of society, और जो फॉरेस्ट यानी कि जो जंगल है वो सिंबल है यानी कि प्रतीक है सोसाइटी के मतलब समाज के। Which is dominated by man, यानी कि जिसको डोमिनेट किया जाता है, जिसका प्रभुत्व जो है व्यक्ति के पास, यानी कि मर्दों के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है where did Belinda live and which animals lived with her. कहते हैं कि बेलिंडा कहाँ रहती है और कौन से जानवर उसके साथ रहते हैं। आंसर देखें, आंसर देखें Belinda lived in a white house, यानी कि बेलिंडा रहती है वाइट हाउस में, विद हर फोर पेट, अपने चार पालतू जानवरों के साथ, Ink, Blink, Mustard and Custard, ये नाम है। Ink was a little black kitten, यानी कि जो इंक है वो एक छोटी काली बिल्ली है। Blink was a grey mouse, जो ब्लिंक है वो एक ग्रे कलर का चूहा है। Mustard was a little yellow dog, Mustard जो है वो एक येलो कलर का कुत्ता है। और कस्टर्ड जो है एक ड्रैगन है, ड्रैगन मतलब अजगर है। यहाँ पर वाज लगाया हुआ है तो इसका मतलब है था, यानी कि कस्टर्ड जो था एक ड्रैगन था, यानी कि अजगर था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, do any two of the given question, यानी कि दो करने हैं कोई भी चार में से जो आपको आसान लगे, लेकिन यहाँ पर एग्जाम की तैयारी करते समय आपको जो है चारों क्वेश्चनों की तैयारी करनी चाहिए। पहला क्वेश्चन है व्हाट एविडेंस, एविडेंस होता है सबूत, डू यू गेट यानी कि तुम्हें प्राप्त हुए, फ्रॉम द टेक्स्ट यानी कि किताब से, अबाउट के बारे में, ट्रिकीज एफ्लुएंट लिविंग यानी कि जो ट्रिकी की जो अमीरी का जो जीवन था यानी कि जो शानदार जीवन ट्रिकी जी रही थी उसके बारे में। तो आंसर देखें, आंसर देखें when Tricki was sent to vet hospital, Tricki जो है कुत्ता था, was sent to vet, vet का मतलब होता है वेटनरी सर्जन यानी कि डॉक्टर, कुत्तों का जानवरों का डॉक्टर। वेटनरी सर्जन जो है जानवरों का डॉक्टर होता है, और ट्रिकी को भेजा गया था वेट हॉस्पिटल में यानी कि जानवरों के हॉस्पिटल में। The entire staff of Mrs Pumphrey, जो पूरा का पूरा स्टाफ था मिसेस पंपरे का, house rush to bring his day bed यानी कि भागा उसका दिन का बेड लेने के लिए।
ब्रिंग his bring मतलब होता है लाना, his day bed यानी कि दिन का जो बेड जिस पर वो दिन में सोता है वो बेड लेने के लिए गए। His night bed यानी कि रात को सोने के लिए उसके पास अलग से बेड था तो रात का बेड भी लेके आए। फेवरेट कुशन उसका पसंदीदा तकिया, कुशन होता है तकिया। टॉय उसके खिलौने लेके आए। रबड़ रिंग्स यानी कि रबड़ रिंग्स जिसके साथ वो खेलता था वो लेके आए। ब्रेकफास्ट बाउल यानी कि सुबह नाश्ते के लिए अलग से कटोरा होता था। लंच बाउल यानी कि दोपहर का खाने के लिए अलग से कटोरा है। सुपर बाउल बात के भोजन के लिए। It all shows that Tricki has a affluent living. इस सारी चीज़ों से ये पता लगता है कि ट्रिकी जो है अमीरी का जीवन यानी कि एफ्लुएंट लिविंग जो है जी रहा था, शानदार जीवन जी रहा था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how did Ausable get rid of Max, यानी कि किस तरह से ओसबेल ने जो है छुटकारा, रिड ऑफ का मतलब होता है छुटकारा पाना मैक्स से, यानी कि मैक्स से कैसे छुटकारा पाया ओसबेल ने। आंसर देखें, वैसे इसको ओसाबेल बोलेंगे लेकिन आंसर देखें। Ausable cooked up a story यानी कि ओसबेल ने क्या किया, एक कहानी बनाई। ही टोल्ड मैक्स, उसने मैक्स से कहा that there was a balcony, कि वहाँ पर एक बालकोनी है जस्ट बिलो his window यानी कि उसकी खिड़की के नीचे। ही टोल्ड हिम दैट, उसने बताया उसे दैट की the balcony was a part of the next room, balcony जो है दूसरे कमरे यानी कि अगले कमरे का हिस्सा है। When the waiter knocked at the door, यानी कि जब वेटर ने नॉक किया मतलब खटखटाया, एट द डोर मतलब दरवाजे पर, ओसबेल टोल्ड मैक्स, ओसबेल ने मैक्स को बताया दैट की it would be the police, ये पुलिस हो सकती है। मैक्स वाज नर्वस, मैक्स जो है नर्वस हो गया। He drop him himself to the balcony, उसने अपने आप को गिरा लिया बालकोनी से, थ्रू द विंडो मतलब खिड़की से। But outside there was no balcony, यानी कि वहाँ पर बाहर कोई बालकोनी नहीं थी, यानी कि बाहर बालकोनी की तरफ गया लेकिन वहाँ पर कोई बालकोनी नहीं थी। ही फेल डाउन, वो नीचे गिर गया एंड डाइड और मर गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है what did Griffin do inside a big London store, यानी कि ग्रिफिन ने बड़े लंदन स्टोर के अंदर क्या किया। आंसर देखें, आंसर देखें यहाँ पर। इनसाइड द लंदन स्टोर यानी कि लंदन स्टोर के अंदर ग्रिफिन वोर्न वुलन क्लोथ, यानी कि ग्रिफिन ने पहने वुलन क्लोथ यानी कि ऊन वाले कपड़े। ही वोर शूज, उसने जूते पहने, एंड ओवरकोट, एक कोट पहना, ओवरकोट जो होता है जो बड़ा होता है लेंथी कोट होता है उसको ओवरकोट कहते हैं, एंड ए हैट और एक टोपी पहनी। ही एट कोल्ड मीट, उसने ठंडा मांस खाया, एंड ड्रिंक कॉफ़ी और कॉफ़ी पी। ही इंजॉयड स्वीट्स, उसने मिठाइयों का आनंद लिया, एंड वाइन आल्सो और शराब का भी। देन ही स्लेप्ट, उसके बाद फिर वो सो गया, on a pile of quilt मतलब गद्दे, गद्दों के ढेर पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what did Loisel do to replace the necklace, यानी कि लोइजल ने नेकलेस को, हार को रिप्लेस करने के लिए क्या किया। आंसर देखें, आंसर देखें, यहाँ पर है आंसर। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले Mister Loisel tried to search for the lost necklace, यानी कि जो गुम हुआ नेकलेस था सबसे पहले उन्होंने उसको ढूँढने की कोशिश की। Search for the lost necklace but he could not succeed, यानी कि परंतु उनको सफलता नहीं मिली। देन मतलब तब, बोथ मतलब दोनों, Mister and Mrs Loisel went to jewellers, यानी कि वो ज्वेलर्स के पास गए। They bought a diamond necklace, उन्होंने खरीदा एक डायमंड का necklace of thirty six thousand francs, यानी कि छत्तीस हज़ार फ्रांसिस का उन्होंने एक डायमंड नेकलेस खरीदा। They had borrowed half of the amount, यानी कि उन्होंने आधा अमाउंट यानी कि अठारह सौ फ्रांसिस जो हैं at high rate of interest, यानी कि ज़्यादा ब्याज पर लिए, आधा मतलब आधे पैसे उन्होंने ज़्यादा ब्याज पर लिए टू बाय इट, इसको खरीदने के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, give a brief character sketch of the thief in Ruskin Bond the thief story, यानी कि जो थीफ स्टोरी कहानी है उसके अंदर जो चोर है उसके करेक्टर स्केच के बारे में बताना है, यानी कि उसके जीवन के बारे में बताना है। आंसर देखें, the narrator of the story is a thief. Narrator मतलब वर्णन करता, जो कहानी सुना रहा है इस स्टोरी को वो चोर है। इज़ ए थीफ यानी कि कहानी सुनाने वाला एक चोर है। He is a young boy of fifteen, यानी कि वो पंद्रह साल का लड़का है। But he has been a successful thief, लेकिन वो एक सफल चोर है। He is in search of another victim, वो अपने अगले शिकार की खोज में है। So he makes friendship with Anil, इसलिए वो अनिल के साथ दोस्ती करता है। He works for Anil, वो अनिल के लिए काम करता है। He does shopping for Anil, वो अनिल के लिए शॉपिंग करता है। He makes a rupee a day, यानी कि वो दिन का एक रुपये बचाता है। फ्रॉम हिज परचेज, यानी कि अपने परचेज से, यानी कि जो खरीदारी करता है उसमें से हर रोज़ वो एक रुपया बचा लेता है। He wants to rob Anil, वो अनिल को लूटना चाहता था। रोब का मतलब होता है लूटना। But the company of Anil, परंतु जो कंपनी थी अनिल की, अनिल की कंपनी का मतलब होता है साथ, जो अनिल का साथ था, bring a change in his mind, वो उसके दिमाग में बदलाव लाता है, यानी कि उसका दिमाग जो है बदल जाता है। Anil teaches him how to read and write, Anil उसको सिखाता है कि कैसे लिखते हैं और कैसे पढ़ते हैं। But the thief get tempted, लेकिन जो थीफ था, जो चोर था, गेट टेम्प्टेड यानी कि उसको लालच आ जाता है। वैन मतलब जब, ही सीज जब उसने देखा, बंडल ऑफ नोट्स यानी कि पैसों के बंडल को, ही स्टील इट वो उसे चुरा लेता है, फ्रॉम अनिल मैट्रेस यानी कि अनिल के गद्दे में से।
The thief wants to run away, यानी कि जो चोर था वो भागना चाहता था। He wants to see an educated, he wants to be an educated and respected person, लेकिन वो जो है एक पढ़ा लिखा और आदरणीय व्यक्ति बनना चाहता था। He had studied the faces of different person, यानी कि उसने अध्ययन किया हुआ था लोगों के अलग अलग चेहरों को। When they were robbed, जब उनको लूट लिया जाता है। He knows that Anil would show a touch of sadness. He knows यानी कि वो जानता है, अनिल फेस यानी कि जो अनिल का चेहरा है, वुड शो यानी कि दिखाएगा, दिखेगा, टच ऑफ सैडनेस मतलब उदासी, यानी कि अनिल के चेहरे पर उदासी दिखेगी। ही रियलाइज उसको अनुभव होता है, एहसास होता है, he is mistake अपनी गलती का। सो ही कम्स बैक, इसलिए वो वापस आता है। दस मतलब इस प्रकार। The thief जो चोर है, फाइंड हिमसेल्फ पाता है अपने आप को, कंप्लीटली चेंज मतलब पूरी तरह से बदला हुआ, यानी कि चोर अपने आप को पूरी तरह से बदला हुआ पाता है। उसके बाद जो चॉइस में है क्वेश्चन वो देखें। Give a brief character sketch of Bholi and describe the role of the teacher played in her life, यानी कि भोली के करेक्टर स्केच के बारे में बताना है और वर्णन करना है टीचर के बारे में, जो टीचर का रोल है उसके जीवन में। आंसर देखें। Bholi's real name was Sulekha. Bholi का जो असली नाम था वो सुलेखा था। But people called her Bholi, लेकिन लोग उसे भोली पुकारते थे, भोली कहते थे। Because क्योंकि she was mentally retarded, retarded यानी कि मेंटली रिटार्डेड मतलब दिमागी तौर से वो कमज़ोर थी। सी स्टैमर्ड यानी कि वो हकलाती थी। स्टैमर्ड का मतलब होता है हकलाना, जब वो बोलती थी तो हकलाती थी। वाइल स्पीकिंग मतलब जब वो बोलती थी। She could not speak out even her name properly, वो अपना नाम भी अच्छे से नहीं बोल पाती थी। She was shy, वो शर्मीली थी। साय का मतलब शर्मीला होता है। एंड टिमिड, और टिमिड थी। टिमिड का मतलब होता है डरपोक, यानी कि वो शर्मीली थी और डरपोक थी। Even her parents neglected her, यानी कि उसके पित, जो माता पिता थे वो भी उसको नज़रअंदाज करते थे। निगलेक्ट करना मतलब ध्यान न देना। They considered her a dumb cow, यानी कि वो उसे एक गूँगी गाय समझते थे। डम का मतलब होता है गूँगा, यानी कि उसको कंसीडर मतलब समझना, डम काउ मतलब गूँगी गाय समझते थे। She was sent to school, यानी कि उसको भे, स्कूल भेजा गया। Because क्योंकि, because of the तहसीलदार, यानी कि तहसीलदार की वजह से उसको स्कूल भेजा जाता है। सुजेशन मतलब सलाह पर। Her teacher was very kind, उसके जो टीचर थे वो बहुत दयालु थे। टू हर मतलब उसके प्रति। सी एश्योर्ड हर यानी कि वो उसे आश्वासन देती है दैट कि she would be able to speak properly, कि वो अच्छी तरह से बोल पाएगी, यानी कि जो टीचर थे उसके वो उसे आश्वासन देते हैं कि वो अच्छी तरह से बोल पाएगी विदाउट स्टैमरिंग, बिना हकलाए। One day she would be the most learned person, यानी कि एक दिन वो सबसे पढ़ी लिखी बनेगी ऑफ द विलेज मतलब गांव की सबसे पढ़ी लिखी लड़की बनेगी। The teachers word give Bholi a new hope, यानी कि जो टीचर्स के जो शब्द थे वो भोली के एक नई आशा देते हैं। होप का मतलब उम्मीद, आशा। एंड लाइफ और जीवन, यानी कि नया जीवन देते हैं। स्लोली द साई गर्ल, यानी कि धीरे धीरे जो शर्मीली लड़की थी, गेन मतलब प्राप्त करती हैं, कॉन्फिडेंस मतलब यानी कि आत्मविश्वास, उसके अंदर आत्मविश्वास आता है। सेल्फ रिलायंट यानी कि आत्मनिर्भर बन जाती है गर्ल, लड़की। That was why she refuse to marry, इस वजह से वो रिफ्यूज कर देती है, इनकार कर देती है शादी करने से बिशंबर के साथ। बिकॉज क्योंकि he was a greedy person, क्योंकि वो एक लालची व्यक्ति था। ग्रीडी मतलब लालची होता है। शी बिकेम एन एसेस्ट, यानी कि वो क्या बन जाती है, एक एसेट बन जाती है टू हर पेरेंट, मतलब अपने माता पिता के लिए, यानी कि एक संपत्ति, एक तरह से एसेट का मतलब संपत्ति होता है, यानी कि काम की लड़की, यानी कि एक ऐसी लड़की बन जाती है जो बहुत उपयोगी हो। तो ये था आपका प्री बोर्ड का दसवीं कक्षा का इंग्लिश विषय का जो क्वेश्चन पेपर आया था उनतीस फरवरी को, उसका कंप्लीट सॉल्यूशन। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।